क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी है पंजाब, ऑप्शन नंबर सी है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी है उत्तर प्रदेश। तो आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा गेहूँ का उत्पादन किस राज्य में होता है। चार ऑप्शन आपके पास में है, मध्य प्रदेश, पंजाब, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश। तो कमेंट के माध्यम से आपको आंसर देना है। तो दोस्तों आपने आंसर दे दिया होगा, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा option number D, Uttar Pradesh राज्य है जहां पर गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है भारत में। नेक्स्ट हमारा, भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर बी है कर्नाटक, ऑप्शन नंबर सी है केरल, ऑप्शन नंबर डी है महाराष्ट्र। तो किस राज्य में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन होता है? चार ऑप्शन आपके पास में है, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र। तो आपने आंसर दे दिया होगा, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक राज्य है जहां पर सबसे अधिक कॉफ़ी का उत्पादन होता है। नेक्स्ट हमारा, भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य है। ऑप्शन नंबर ए है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन नंबर बी है बिहार, ऑप्शन नंबर सी है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो पटसन का उत्पादन कहाँ होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पश्चिम बंगाल में होता है पटसन का सबसे ज़्यादा उत्पादन है। नेक्स्ट है हमारा, भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन है सबसे अधिक होता है? ऑप्शन नंबर ए है ज्वार का, ऑप्शन नंबर बी है मक्का का, ऑप्शन नंबर सी है चावल का, ऑप्शन नंबर डी है गेहूं का। तो किस खाद्य फसल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? चार फसलों के नाम आपको दे रखे हैं, ज्वार, मक्का, चावल और गेहूं। तो कमेंट के माध्यम से जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों। तो आपने आंसर दे दिया होगा, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चावल का उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा खाद्य फसल के रूप में भारत में, और जो पश्चिम बंगाल राज्य है वहाँ पर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है चावल का। नेक्स्ट हमारा, भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक भागीदारी है। ऑप्शन नंबर ए है जल विद्युत की, ऑप्शन नंबर बी है ताप विद्युत की, ऑप्शन नंबर सी है सौर ऊर्जा की, ऑप्शन नंबर डी है परमाणु विद्युत की। तो आपको बताना है कि ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक भागीदारी किसकी है। चार यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं, जल विद्युत, ताप विद्युत, सौर ऊर्जा और परमाणु विद्युत। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा, तो इसमें हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ताप विद्युत है जिसके द्वारा सबसे ज़्यादा ऊर्जा का उत्पादन होता है भारत में। नेक्स्ट हमारा, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र है। ऑप्शन नंबर ए है नरोरा, ऑप्शन नंबर बी है काकरापार, ऑप्शन नंबर सी है तारापुर, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम बताना है कि कौन सा है। तो आपने आंसर दे दिया होगा, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तारापुर है, जो कि भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादक केंद्र है। नेक्स्ट हमारा, भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई थी? ऑप्शन नंबर ए है मुंबई में, ऑप्शन नंबर बी है कोलकाता में, ऑप्शन नंबर सी है चेन्नई में, ऑप्शन नंबर डी है दार्जिलिंग में। तो आपको बताना है कि सबसे पहले विद्युत आपूर्ति सबसे पहले भारत में कहाँ शुरू हुई थी? चार ऑप्शन आपके पास में है, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और दार्जिलिंग। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दार्जिलिंग में शुरू हुई थी सबसे पहले विद्युत आपूर्ति। नेक्स्ट हमारा, भारत के वाणिज्यिक ऊर्जा की कितने प्रतिशत पूर्ति कोयले से होती है? ऑप्शन नंबर ए है पैंसठ परसेंट, ऑप्शन नंबर बी है छप्पन परसेंट, ऑप्शन नंबर सी है तिरपन परसेंट, ऑप्शन नंबर डी है सड़सठ परसेंट। तो आपको बताना है कि वाणिज्यिक ऊर्जा का कितना प्रतिशत कोयले से आपूर्ति होती है। चार ऑप्शन आपके पास में है, पैंसठ परसेंट, छप्पन परसेंट, तिरपन परसेंट और सड़सठ परसेंट। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सड़सठ परसेंट जो वाणिज्यिक बोले तो कॉमर्शियल जो ऊर्जा है उसकी आपूर्ति कोयले से होती है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का प्रधान स्रोत है? ऑप्शन नंबर ए है कोयला, ऑप्शन नंबर बी है प्राकृतिक गैस, ऑप्शन नंबर सी है नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन नंबर डी है खनिज तेल। तो इन चारों में से आपको बताना है कि वाणिज्यिक बोले तो कॉमर्शियल ऊर्जा का प्रधान स्रोत आपको बताना है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोयला है प्रधान स्रोत। नेक्स्ट हमारा, भारत में सर्वाधिक लोहा पैदा करने वाला राज्य है। ऑप्शन नंबर ए है उड़ीसा, ऑप्शन नंबर बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन नंबर सी है झारखंड, ऑप्शन नंबर डी है चेन्नई। तो किस राज्य में लोहे का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, उड़ीसा, झारखंड और चेन्नई। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छत्तीसगढ़ राज्य है जहां पर सबसे अधिक लोहे का उत्पादन होता है।
नेक्स्ट हमारा, भारत का सर्वाधिक जस्ता उत्पादक राज्य है। तो ऑप्शन नंबर ए है राजस्थान, ऑप्शन नंबर बी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन नंबर सी है सिक्किम, ऑप्शन नंबर डी है महाराष्ट्र। तो जस्ता बोले तो जिंक का उत्पादन कहाँ होता है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, सिक्किम और महाराष्ट्र। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान का जो उदयपुर और जो चित्तौड़गढ़ का क्षेत्र है वहाँ पर सबसे ज़्यादा जस्ता बोले तो जिंक का उत्पादन होता है और यहाँ पर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने अपना प्लांट भी लगा रखा है। नेक्स्ट हमारा, भारत में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है भोपाल, ऑप्शन नंबर बी है नागपुर, ऑप्शन नंबर सी है उड़ीसा, ऑप्शन नंबर डी है झारखंड। तो आपको बताना है बॉक्साइट का उत्पादन कहाँ होता है भारत में सबसे ज़्यादा। चार ऑप्शन आपके पास में है, भोपाल, नागपुर, उड़ीसा और झारखंड। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा राज्य में होता है बॉक्साइट का सबसे ज़्यादा उत्पादन है। नेक्स्ट हमारा, भारत में सर्वाधिक हीरा निम्न में से किस स्थान से निकाला जाता है? ऑप्शन नंबर ए है गोलकुंडा से, ऑप्शन नंबर बी है क्विलोन से, ऑप्शन नंबर सी है पन्ना से, ऑप्शन नंबर डी है जयपुर से। तो आपको बताना है कि हीरा किस जगह से सबसे ज़्यादा निकाला जाता है। चार ऑप्शन आपके पास में है, गोलकुंडा, क्विनोल, पन्ना और जयपुर। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पन्ना स्थान से निकाला जाता है सबसे ज़्यादा हीरा भारत में। नेक्स्ट हमारा, भारत में स्वर्ण कहाँ पाया जाता है? स्वर्ण बोले तो सोना। ऑप्शन नंबर ए है कोलार में, ऑप्शन नंबर बी है पन्ना में, ऑप्शन नंबर सी है मोतीपुरा में, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो सो कोई नहीं। तो सोना कहाँ पाया जाता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कोलार स्थान से प्राप्त किया जाता है सबसे ज़्यादा सोना। नेक्स्ट हमारा, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए है झारखंड में, ऑप्शन नंबर बी है छत्तीसगढ़ में, ऑप्शन नंबर सी है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर डी है पश्चिम बंगाल में। तो किस राज्य में कोयले के सर्वाधिक भंडार है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झारखंड राज्य में कोयले के सबसे अधिक भंडार है। नेक्स्ट हमारा, भारत में खनिज तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है अवसादी चट्टानों में, ऑप्शन नंबर बी है कायांतरित चट्टानों में, ऑप्शन नंबर सी है आग्नेय चट्टानों में, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि खनिज तेल के भंडार किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं। चार ऑप्शन आपके पास में है, अवसादी, कायांतरित, आग्नेय और इनमें से कोई नहीं। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं खनिज तेल के भंडार भारत में। नेक्स्ट हमारा, भारत में खनिज तेल का उत्पादन सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर ए है डिगबोई में, ऑप्शन नंबर बी है नहर कटिया में, ऑप्शन नंबर सी है अंकलेश्वर में, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि खनिज तेल का उत्पादन कहाँ प्रारंभ हुआ था भारत में सबसे पहले। चार ऑप्शन आपके पास में है, तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डिगबोई में शुरू हुआ था सबसे पहले खनिज तेल का उत्पादन है। नेक्स्ट हमारा, भारत की सबसे महत्वपूर्ण यूरेनियम खान कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है वाशी में, ऑप्शन नंबर बी है जादूगोड़ा में, ऑप्शन नंबर सी है गोरी विदनूर में, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो यूरेनियम खान कहाँ स्थित है आपको ये बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, वाशी, जादूगोड़ा, गोरी विदनूर और इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जादूगोड़ा में स्थित है यूरेनियम की खान। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से भारत का वह राज्य कौन सा है जो गंधक के उत्पादन में सबसे आगे है? ऑप्शन नंबर ए है असम, ऑप्शन नंबर बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर सी है पंजाब, ऑप्शन नंबर डी है तमिलनाडु। तो किस राज्य में गंधक का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, असम, महाराष्ट्र, पंजाब और तमिलनाडु। तो आंसर आपने दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र राज्य है जो कि गंधक उत्पादन में सबसे अधिक उत्पादन करता है गंधक का। नेक्स्ट हमारा, भारत में अंकलेश्वर किसके उत्पादन के लिए जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है कोयला उत्पादन के लिए, ऑप्शन नंबर बी है यूरेनियम उत्पादन के लिए, ऑप्शन नंबर सी है पेट्रोलियम उत्पादन के लिए, ऑप्शन नंबर डी है इन सभी के उत्पादन के लिए। तो आपको बताना है कि अंकलेश्वर किस लिए प्रसिद्ध है, कोयले के लिए, यूरेनियम के लिए, पेट्रोलियम के लिए या इन सभी के लिए। तो इसका आंसर आपको कमेंट के माध्यम से बताना है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का ये 20 क्वेश्चन का quiz का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो इसे अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आज आपने 20 में से कितने क्वेश्चन सही किए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए दोस्तों।